हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फंडू टेस्टर में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं localization testing and internationalization testing. Internationalization testing को globalization Testing भी बोला जाता है। तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कोई भी product multiple language, multiple region, multiple country को सपोर्ट करती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस वो application यूज़ करे, उसके लिए उसको application को अलग-अलग लैंग्वेजेस में या अलग-अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट किया जाता है। तो उसके बाद हमें Localization Testing और Internationalization Testing करनी पड़ती है। तो ये सब चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे हम टेस्टिंग करेंगे, क्या-क्या टेस्टिंग करना पड़ता है, कौन-कौन से एरिया हम टेस्ट करेंगे और लास्ट में हम उसका एग्जाम्पल देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद, और उसके पहले ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और फंडू टेस्टर को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।
Camera rolling action.
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि दोनों का डेफिनेशन क्या है। तो बेसिकली दोनों का डेफिनेशन समहाउ सिमिलर ही है। तो डेफिनेशन क्या है कि making a product, application और a document document content adaptable to meet the cultural and other requirements of a specific region और ए local locality और ए language. तो जो भी चीज़ें हम क्रिएट कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट हो गया या application हो गया या बुक्स हो गया या वॉटेवर, उसको हम अलग language, culture है, region है, उसको एडप्ट करने के लिए ये सब चीज़ें बनता है। तो उसके बाद जो भी टेस्टिंग किया जाता है उसको हम localization और Globalization Testing बोलते हैं। और इसको दूसरा अलग-अलग भी नाम है, उसको localization को एल टेन एन बोलते हैं या internationalization को आई एटीन एन बोलते हैं। बेसिकली है क्या कि एल और एन के बीच में टेन कैरेक्टर्स है तो एल टेन एन, और आई और एन के बीच एटीन कैरेक्टर्स है तो उसको I eighteen, I eighteen N बोला जाता है। तो कौन-कौन से एरिया में हमको टेस्ट करना है, तो डेट फॉर्मेट हो गया, करेंसी, कीबोर्ड, सॉर्टिंग्स, अलाइनमेंट, ये सब चीज़ें हो गया, टेक्स्ट एंड ग्राफिक्स हो गया, और लीगल रिक्वायरमेंट है जो भी है वो सब चीज़ में हमें टेस्ट करना है। तो सबसे पहले हम डिटेल में समझते हैं कि स्कोप ऑफ टेस्टिंग क्या है। तो फर्स्ट पार्ट हो गया language. Language सबसे बड़ा एरिया होता है क्योंकि पूरी application हम अलग language में हम कन्वर्ट कर रहे हैं। तो language में सारी application है वो दूसरे जो वर्ड्स है उसको सपोर्ट कर रही है, application क्रैश तो नहीं हो रही, ये सब चीज़ें हमें टेस्ट करना है। उसके बाद नंबर सिस्टम क्या है, राइटिंग डायरेक्शन क्या है, या स्पेलिंग वेरिएंट क्या है, कैपिटलाइजेशन और सॉर्टिंग रूल क्या है, और कीबोर्ड शॉर्टकट्स और लेआउट, ये सब चीज़ें हमें टेस्ट करनी है। तो बेसिकली नंबर सिस्टम क्या हो गई कि हम इंडिया में कोई भी हम चीज़ लिखते हैं, मान लो हम मैंने एक लाख रुपए लिखा तो कोई डिजिट के बाद हम कोलन कोलन देते हैं, कोमा कोमा ऐसे कुछ करके हम लिखते हैं, और जैसे ही वो पूरा वैल्यू ख़त्म हो जाए हम स्लैश और हाइफन लिखते हैं। उसका मतलब ये पूरा अमाउंट मैंने लिख दिया। तो वो सेम चीज़ अगर मैं यूएसए में या कनाडा में यूज़ करता हूँ तो वहाँ पे कैसे लिखा जाता है, वो सब चीज़ें वो अलग-अलग होती है। अगर मैंने कनाडा में या फ्रेंच में पूरी application को कन्वर्ट कर दिया और फिर मेरे को वहाँ पे एक लाख लिखता, लिखना है तो वो सेम चीज़ में रहेगा या अलग चीज़ में रहेगा, वो सब टेस्ट करना है। उसके बाद है राइटिंग की डायरेक्शन। तो अगर मैं हिंदी लिखता हूँ या इंग्लिश लिखता हूँ तो हमेशा मैं लेफ्ट से स्टार्ट करूँगा और राइट में जाऊँगा, मेरा नाम निशांत है ऐसे। बट मैं उर्दू में लिखता हूँ तो उर्दू हमेशा राइट से स्टार्ट होती है, राइट से लेफ्ट में जाती है। तो अगर किसी ने application को उर्दू में कन्वर्ट किया तो उसके हिसाब से वो काम करता है या नहीं करता है वो हमें देखना है। फिर स्पेलिंग वेरिएंट हो गया या कैपिटलाइजेशन एंड सॉर्टिंग रूल हो गया। कैपिटलाइजेशन में क्या होगा कि मैं अगर इंग्लिश लिखता हूँ तो आई हमेशा कैपिटल ही रहता है, I am a Nishant Gohil और I am a tester, तो वो सब देखना है। फिर अगर मैं हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट होता हूँ तो जो भी वे, स्पेलिंग वेरिएशन होता है या फिलर वर्ड या सपोर्टिंग वर्ड्स जो होते हैं, जैसे हम श्री लिखते हैं, श्रीमान लिखते हैं, तो अगर मैं इंग्लिश में जाऊंगा तो M R, M R S या ये सब चीज़ें होगा तो वो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट होता है या नहीं होता है, ये सब चीज़ें हमें टेस्ट करना है। और उसके बाद कीबोर्ड, तो अलग-अलग कोई कंट्री में जापान हो गया, फिर अगर फ्रेंच सपोर्टेड कंट्री है, जर्मन कंट्री से, तो उसमें कीबोर्ड पे इंग्लिश नहीं लिखा जाता, वहाँ पे अलग-अलग उसकी language लिखा जाता है, तो उसके हिसाब से वो पूरा application चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो सब चीज़ें हमें देखनी है। उसके बाद है culture और रिलीजियन के बेसिस पे, तो उसमें नेम और टाइटल हो गया, जैसे मैंने बोला कि श्रीमान श्रीमती वो कन्वर्ट होता है या नहीं, मिस मिसिस और मिस्टर उसमें कन्वर्ट होता है या नहीं। उसके बाद एक गवर्नमेंट नंबर्स एंड पासपोर्ट, तो उसमें बेसिकली क्या हो गया कि मैं इंडिया में मेरे कोई भी फॉर्म फिल कर रहा हूँ और उसमें मेरे को लीगल डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो वो आधार कार्ड में अपलोड करूँगा या पासपोर्ट अपलोड करूँगा। तो पासपोर्ट अलग-अलग कंट्री के क्या अलग-अलग डिजिट में है, अगर है तो उसके हिसाब से application में वैलिडेशन है या नहीं। अगर मैं इंडिया में हूँ, फॉर्म भर रहा हूँ और तो मैं आधार कार्ड अपलोड करूँगा। अगर मैं दुबई में सेम चीज़ में फॉर्म भर रहा हूँ तो वहाँ पे मेरे को एमिरेट्स आईडी अपलोड करना है, तो वो जो फील्ड होता है आधार कार्ड का उसका नाम पूरा चेंज हो जाना चाहिए, वो आधार कार्ड की जगह पे ई आईडी या एमिरेट्स आईडी हो जाना चाहिए। उसके बाद है telephone number, zip codes, address format, ये सब चीज़ें अलग-अलग कंट्री के हिसाब से चेंज होता है या नहीं, ये सब हमें टेस्ट करना है। उसके बाद वेट एंड मेजर्स, तो।
इंडिया में मेजरली हम किलो यूज़ करते हैं, अगर यूएस में कोई पाउंड यूज़ होता है या जो बेसिक मेजरमेंट की चीज़ें हैं हम उसमें लीटर यूज़ करते हैं, तो कोई कंट्री में हम मिल्क को इंडिया में एज ए लीटर कंसिडर करेंगे, अलग कंट्री में मिल्क को किलो में कंसिडर किया जाता है या पाउंड में कंसिडर किया जाता है। एक पाउंड मिल्क चाहिए तो उसके हिसाब से वो चेंज होता है या नहीं, वो सब चीज़ें देखनी होती है। उसके बाद करेंसी सिंबल है, करेंसी मार्केट पोजीशन है। तो करेंसी सिंबल में क्या आ गया कि अगर मेरा application इंडिया के हिसाब से बना है तो वो वहाँ पे इंडियन करेंसी आनी चाहिए और उसके बाद आईएनआर या रूपी का जो सिंबल है वो आना चाहिए। अगर मैं सेम application अगर मेरे को अमेरिका के लिए चलानी है तो वहाँ पे डॉलर का सिंबल आना चाहिए, या यूके के लिए चलानी है तो वहाँ पे और यूरो का सिंबल आना चाहिए। और उसके अलावा और क्या चीज़ हो कि फॉर एग्जांपल वो करेंसी एक्सचेंज का रेट के हिसाब से वो प्राइस में वेरिएशन है या नहीं, कोई करेंसी कन्वर्टर की कोई करेंसी कन्वर्टर ऐप है तो वो perfectly day to day update हो रहा है, रेट्स अपडेट हो रहा है या नहीं, ये सब चीज़ें देखना है। और लास्ट है डेट फॉर्मेट, तो डेट कौन से कंट्री में कौन सा डेट प्रीफर्ड किया जाता है उसके हिसाब से चेंज होना चाहिए। अलग अलग कंट्री में, अलग अलग स्टेट में, अलग अलग प्रोविंस में वो चलता है या नहीं, वो सब टेस्ट करना चाहिए। तो बात यह आती है कि इसका बेनिफिट्स क्या है, ये अलग language में application बनाना ही क्यों है, हिंदी में या इंग्लिश क्यों कोई यूज़ नहीं कर पाएगा। अगर मैंने इंग्लिश में application बनाई, सबको इंग्लिश आता है, तो फिर गुजराती में, हिंदी, तमिल में या जर्मन में, फ्रेंच में बनाने की ज़रूरत ही क्या है। तो बेसिकली ओल्ड एज लोग हैं, जैसे हमारे पेरेंट्स हो गए या कोई रिसेंटली किसी ने application यूज़ करना स्टार्ट किया और वो कोई पर्टिकुलर language से कंफर्टेबल है, तो कंपनी क्या चाहती है कि वो सब बंदे application को यूज़ करें। जितना ज़्यादा लोग application को यूज़ करेंगे उतना रेवेन्यू कंपनी जनरेट करेंगी। या कोई कंट्री क्या है कि वहाँ पे पर्टिकुलर language ही बोली जाती है, लिखी जाती है और पढ़ी जाती है। कि जैसे कि मैं जर्मनी चला गया तो जर्मनी में सिर्फ जर्मन बोला जाता है, फ्रेंच बोला जाता है, कनाडा में फ्रेंच बोला जाता है, तो उसके हिसाब से वो लोग फ्रेंच application यूज़ करते हैं, फ्रेंच में लिखते हैं, जर्मन में लिखते हैं, जर्मन application यूज़ करते हैं। तो मैं वहाँ पे बोलूँगा कि भाई ये मैंने application बनाया है, ये इंग्लिश में है, वो आप यूज़ करो, अच्छा application है। तो वो उतना कंफर्टेबल नहीं हो गए वो application के साथ। अगर मैं application उसको जर्मनी में दूंगा तो ज़्यादा लोग एडप्ट करेंगे, क्योंकि वहाँ पे भी हो सकता है कि जैसे इंडिया में सबको इंग्लिश नहीं आती, या हम गांव में जाएंगे तो गांव वाला बंदा लोकल language बोलता है, अगर तमिलनाडु में गया वो तमिल बोलता है, कन्नड़ा में गया वो लोग कन्नड़ बोलते हैं।
पंजाबी में गया, वो लोग पंजाबी बोलते हैं गांव में। गांव वाले लोगों को मैं भी इंग्लिश भी ना आए या मैं भी अदर कोई language ना आए, तो उसको अगर application को एडेप्ट करना है तो उसके लिए इजी हो जाएगा। तो बेसिकली कंपनी को फ़ायदा क्या होगा कि उसका ऑडियंस बढ़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूज़ करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी पैसा कमाएगी। तो ये बेसिकली localization और internationalization का फंडा है। अब अलग अलग application उसमें दिखती कैसे है और किस लेवल तक ट्रांसफॉर्म किया जाता है एक language से दूसरे language में, उसका कंप्लीट कंटेंट चेंज किया जाता है या बेसिक कंटेंट चेंज किया जाता है, उसकी लिमिटेशंस क्या है। तो यहाँ पे मनी कंट्रोल का आप सबको पता होगा कि मनी कंट्रोल application क्या है। वो तीन application, तीन language में अवेलेबल है, इंग्लिश, हिंदी एंड गुजराती। तो यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ तो आप वो बेसिक इंग्लिश में रहेगी, जैसे मैं ओपन करूँगा बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश में रहेगी और उसके बाद मैं हिंदी और गुजराती यूज़ कर पाऊँगा। और हिंदी और गुजराती इसने क्यों दिया है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको हिंदी में यूज़ करते हैं और उसका बहुत बड़ा वर्ग गुजराती का है। गुजराती लोग फिनेंस में और स्टॉक मार्केट में बहुत लोग जुड़े हुए हैं और ये बहुत लोग application यूज़ करते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो ओल्ड एज स्टॉक ब्रोकर है उसको अच्छे से हिंदी बोलना भी नहीं आता या इंग्लिश बोलना भी नहीं आता गुजरात में, तो इसके लिए वो application को गुजराती में भी उसने कन्वर्ट किया ताकि मैक्सिमम लोग ये application को यूज़ कर पाए। तो ये अगर मैं गुजराती में जाऊंगा तो ये पूरा application यहाँ पे ऐसे दिखता है, और अगर मैं हिंदी में जाऊंगा तो हिंदी में पूरा application यहाँ पे ऐसे हिंदी में दिखता है। तो बेसिकली उसने सबसे पहले ईजीएस्ट लेवल, ईजीएस्ट थिंग क्या है कि जो कैरेक्टर्स है, जो आर्टिकल है, उसको कन्वर्ट करना है। तो ये जो टाइटल है, जो ये जो है, ये इंग्लिश में है, यहाँ पे दूसरा कोई टाइटल है ये गुजराती में है। ये सबसे आसान चीज़ है कि ये कन्वर्ट करना है। बट डिफ़िकल्ट चीज़ क्या है तो कि इमेज, यहाँ पे अगर कोई इमेज है कि ये इमेज में इसने पूरा टाइटल के साथ इमेज भी उसने हिंदी में डाला, अगर हिंदी सपोर्टेड वेबसाइट है, यहाँ पे English supported, Gujarati supported website है, तो यहाँ पे उसने वीडियो स्पेशली अलग-अलग language में रिकॉर्ड किया, हिंदी के लिए अलग से, गुजराती के लिए अलग से, सब के लिए अलग से। तो ये कौन से लेवल तक ट्रांसफॉर्म किया है वो हमें समझना है और उसके हिसाब से हमें टेस्ट करना है application को, और वो रिक्वायरमेंट हमें बिजनेस टीम से मिलेगी। वो लोग टिपिकली मार्केट का एनालाइज करते हैं इन डेप्थ में, कौन सी चीज़ें कन्वर्ट करनी है, और कन्वर्ट करने में भी बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है कि फॉर एग्जांपल मैं अगर इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट कर रहा हूँ तो हिंदी में मेरे को ऐसे कोई वर्ड में यूज़ तो नहीं कर पा रहा हूँ कि किसी को वो वर्ड से दुख हो सुनने में या उसको सेंटिमेंट हर्ट हो, या फिर ऐसा कोई टिपिकल मैं हिंदी का वर्ड तो यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ, ऐसा कोई टिपिकल वर्ड तो मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ कि कोई सामने वाला हिंदी वाला बंदा भी समझ में ही ना आए। क्योंकि होता क्या है कि मैं हिंदी बोलता हूँ या कोई बंदा पंजाबी बोलता है, कोई बंदा मराठी बोलता है, तो वो इन जनरल वो नॉर्मल language में बातें करता है। वो टिपिकल पंजाबी हाई लेवल की किसी को पता भी है, किसी को नहीं भी पता है, तो वो ऐसे वर्ड उसको यूज़ करना है कि वो सबको समझ में आ जाए। तो वो सब चीज़ें ध्यान में रख के जो बिजनेस टीम होती है वो एक application का वो हर एक मॉड्यूल के हिसाब से language में कन्वर्ट करती है। और डेवलपर को कुछ कन्वर्ट या ऐसा कुछ करना नहीं है, डेवलपर को सिर्फ इंटीग्रेट करना है वो डेटा, और टेस्टर को सिर्फ वो डेटा टेस्ट करना है, अप्रोप्रिएट प्लेस में वो डेटा डिस्प्ले हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इस बेसिस पे localization Testing और globalization Testing होती है। तो आशा रखता हूँ कि आपको समझ में आ गया है localization and globalization testing। और अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आशा रखता हूँ कि ये सेशन आपको समझ में आ गया है। और ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और fun doo testers को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं कल सुबह नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।